हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Chhavi kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ मोदक। ये बनाना बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सपोर्ट कीजिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं।
मोदक बनाने के लिए एक बाउल में एक कप मैदा लिए हैं और मोयम के लिए घी या रिफाइन ऑयल ले सकते हैं और मैदा में डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयम अच्छे से मिक्स करेंगे तो अच्छा मोदक बन के तैयार होगा। इस तरह से मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोयम थोड़ा कम लग रहा है, थोड़ा और मोयम डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो गया और बाइंड करके देखेंगे ये अच्छा बाइंड हो जा रहा है, मोयम परफेक्ट है। और अब पानी लेंगे और आटा गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और टाइट आटा गूंद लेंगे। आटा गूंद के तैयार कर ली मैं। आप देख सकते हैं इस तरह के आटा गूंद के तैयार करना है।
ढक करके 15 से 20 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और स्टफिंग बना लेते हैं।
स्टफिंग बनाने के लिए पैन गरम कर लिए हैं और दो बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी मेल्ट हो गया है। एक कप सूजी डाल लेंगे और घी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए हल्का गोल्डन कलर होने तक भून लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। सूजी हल्का गोल्डन कलर हो गया है। अब डाल लेंगे यहाँ एक कप मावा। मावा और सूजी अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट भून लेंगे मावा को भी और साथ में डाल लेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद से ले सकते हैं। यहाँ मैं क्रश किया हुआ नारियल और थोड़ा सा बादाम डाली हूँ और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए भून लेंगे। मावा को भूनते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब डाल लेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर और एक कप चीनी पाउडर। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ा और चीनी डाल लीजिए। एक कप चीनी में ये परफेक्ट मीठा हो जाएगा और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ कर लेंगे। मैदा भी अच्छे से सेट हो गया है। एक बार मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये और स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएगा।
अब दो भाग में कर लेंगे और रोल कर लेंगे और छोटा-छोटा लोई तोड़ लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से छोटा-छोटा लोई तोड़ लेना है।
एक लोई लेंगे और गोल कर लेंगे। अब रोल कर लेंगे, जैसा पूरी बेलते हैं उस तरह से बेल लेंगे।
किनारे को इस तरह से थोड़ा और पतला कर लेंगे। और अब चारों तरफ अच्छे से पानी लगा लेंगे ताकि मोदक अच्छे से चिपक सके और फ्राई करते समय खुले नहीं। एक चम्मच स्टफिंग डालेंगे और एक किनारे से इस तरह से उठाएंगे और प्लेट बनाते जाएंगे। आप देख सकते हैं, अच्छे से देख लीजिए, इस तरह से प्लेट बनाते जाएंगे चारों तरफ। अब हथेलियों पे गोल गोल घुमाते हुए बंद कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से दबाते हुए बंद करेंगे ताकि फ्राई करते समय मोदक खुले नहीं। डिज़ाइन थोड़ा कम दिख रहा है तो आप इस तरह से टूथपिक से डिज़ाइन बना सकते हैं। एक मोदक बनके तैयार हो गया, आप देख सकते हैं ये बहुत ही सुंदर दिख रहा है। एक और बना के दिखाती हूँ। एक लोई लेंगे और बेल लेंगे और स्टफिंग भरेंगे और इसमें भी चारों तरफ अच्छे से पानी लगा लेंगे। पूरी को एक किनारे से उठाएंगे और प्लेट बनाते जाएंगे और इसी तरह चारों तरफ प्लेट बना लेंगे। आप देख सकते हैं, और स्टफिंग को दबाते जाएंगे
और गोल गोल घुमाते हुए बंद कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये दूसरा मोदक भी बनके तैयार हो गया। इसमें भी डिज़ाइन बना लेंगे।
इसी तरह सारे मोदक बना के तैयार कर लेंगे। मैं सारे मोदक बना के तैयार कर ली। आप देख सकते हैं ये देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। अब चलते हैं फ्राई करने। कढ़ाई में तेल गरम कर लिए हैं और तेल मीडियम गरम होना चाहिए और गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और एक एक करके मोदक डाल लेंगे। जितना कढ़ाई में आ सकता है उतना आप डाल सकते हैं। अब गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और पकने देंगे, अभी हिलाना नहीं है। मोदक हल्का पक गया है, एक एक करके पलट लेंगे। लाइट गोल्डन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन कलर हो गए हैं मोदक। अब निकाल लेंगे और इसी तरह सारे मोदक तल लेंगे। सारे मोदक बनके तैयार हो गए। आप भी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एक मैं तोड़ के दिखाती हूँ, ऊपर से क्रिस्पी और खास्ता बनके तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। अब मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ।